नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Kisan Tak में। मैं हूँ आपके साथ sandhya bisht. बात कर लेते हैं मौसम को लेकर। लगातार मौसम में बदलाव जारी है। लगभग मानसून ने सभी जगह दस्तक दे दी और झमाझम बारिश के चलते कहीं पर बारिश आफत बनी हुई थी। ऐसे में जान लेते हैं अगले 24 घंटे कैसा रहेगा देश भर का मौसम, क्या कहता है आईएमडी का पूर्वानुमान। दोस्तों, पर्वतीय क्षेत्रों से शुरुआत करते हैं, जहाँ पर नजर डालेंगे सबसे पहले जम्मू कश्मीर, लद्दाख। लगातार मौसम में बदलाव हो रहा है, तो इस हिसाब से हम देख रहे हैं कि कभी बारिश तो कभी हल्की धूप देखने को मिल रही है। हालाँकि जम्मू कश्मीर में अभी मौसम सामान्य बना हुआ है, लेकिन आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश में हवा की तेज गति देखने को मिल रही है। हालाँकि उत्तराखंड में भी बारिश का दौर लगातार जारी है और खासतौर पर उत्तर भारत की मैं बात करूँ तो उत्तर भारत में भी बारिश का दौर जारी है। पंजाब में अभी कोई गतिविधि देखने को नहीं मिल रही है, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली में। लेकिन मौसम विभाग का ये कहना है कि आने वाले कुछ घंटों में बारिश हो सकती है, बूंदाबांदी, अगले कुछ दिन तक ऐसा ही मौसम रह सकता है। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूँ, उत्तर प्रदेश में बारिश को लेकर Yellow Alert यहाँ पर नजर आ रहा है। वहीं राजस्थान की बात की जाए तो ईस्ट राजस्थान में बारिश की गतिविधि साफ तौर पर देखने को मिल रही है। और वेस्ट राजस्थान की बात की जाए तो हवा की गति हालाँकि अभी देखने को मिल रही है, लेकिन बारिश भी हो सकती है। और मध्य प्रदेश की अब बात कर लेते हैं, पूरी तरीके से हम देखेंगे ईस्ट से लेकर वेस्ट मध्य प्रदेश के कई ऐसे इलाके हैं जहां पर बारिश की गतिविधि लगातार जारी है। अब बात करते हैं गुजरात रीजन की। यहां पर आप देख सकते हैं हवा की तेज गति के साथ बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। नीचे की तरफ आएंगे मध्य महाराष्ट्र में, यहाँ पर भारी बारिश का दौर पिछले कई दिनों से देखने को मिल रहा है। कोंकण गोवा में भी भारी से बहुत भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी है। तो यहाँ पर कोस्टल कर्नाटक में भी भारी बारिश का दौर जारी है। और नीचे की तरफ आएंगे तो तमिलनाडु, पुडुचेरी और केरल, यहाँ पर देख सकते हैं कि बारिश की गतिविधि लगातार जारी है। वहीं तेलंगाना में हवा की तेज गति देखने को मिल रही है। ओडिशा की बात की जाए तो अभी मौसम थोड़ा सामान्य नजर आ रहा है। झारखंड में देखेंगे कि हवा की तेज गति, बिहार में भी बारिश से मौसम खुशनुमा है और लगातार बाढ़ जैसी स्थिति भी नजर आ रही है। वेस्ट बंगाल, सिक्किम हो गया और अरुणाचल प्रदेश, इस जगह पर आप देख सकते हैं लाल रंग का ये निशान, यानी कि भारी से बहुत ज्यादा भारी बारिश अरुणाचल प्रदेश में हो सकती है। असम मेघालय में भी पिछले 24 घंटे के दरमियान ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। यहाँ पर भी भारी से बहुत ज्यादा भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तो जिस तरीके से हमने देखा कि कई यहाँ पर कहीं पर बारिश की गतिविधि जारी है, कहीं पर Red Alert है तो कहीं ऑरेंज और कहीं पर Yellow Alert देखने को मिल रहा है। तो आने वाले जो 3 से 4 दिन होंगे वो थोड़े भारी होंगे, क्योंकि ऐसे में आईएमडी के द्वारा ये कहा जा रहा है कि अगले कुछ दिनों तक बारिश का जो दौर है वो काफ़ी ज़्यादा भयंकर होगा, क्योंकि कई राज्यों में बारिश का दौर लगातार देखने को मिल रहा है। खासतौर पर पहाड़ी क्षेत्रों में, उत्तराखंड की मैं बात करूं तो वहां पर तो हालात बेहतर नहीं है। इसी तरीके से बिहार के भी कई ऐसे इलाके हैं जहां पर बाढ़ जैसी स्थिति बनती नजर आ रही है। असम में भी हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। ऐसे में आईएमडी के द्वारा भी हिदायत लोगों को दी जा रही है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Kisan Tak.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।